Hello guys, welcome back to Pariksha Guru academy. आज लेकर आए फिर से एक बार आपके लिए GA/GK का पार्ट 38। गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही साथ आप हमारे Telegram channel Pariksha Guru career academy को भी ज्वाइन करें और व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक ग्रुप को भी ज्वाइन कर लें। Good morning, good morning, good morning everyone. चलो पहले देखते हैं मोटिवेशन थॉट, उसके बाद देखेंगे वन बाय वन क्वेश्चन। देखते हैं मिस्टर खान ने क्या लिखा, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नाइस। देखते हैं काजल ने क्या लिखा है, शिक्षा से ज़्यादा मुलायम चीज़ मूल्यवान। शिक्षा से ज़्यादा मूल्यवान कोई चीज़ नहीं, कोई चीज़ नहीं है। ऐसे केवल परिश्रम द्वारा ही, इसे केवल परिश्रम द्वारा ही पाया जा सकता है। बहुत सही बात है, मतलब शिक्षा से ज़्यादा कोई भी चीज़ आपकी मूल्यवान नहीं है। देखो, अगर आपके पास एजुकेशन है ना, तो आप किसी भी चीज़ से लड़ सकते हो। देखो, मैं मतलब वो चीज़ बताना चाहता हूँ जो आपके पास है। भीमराव अंबेडकर के बारे में आपने सुना होगा, आपको पता है जैसे कि वो मतलब एससी कास्ट से थे, तो उन्हें जिस स्कूल से निकाला गया था, पता है जिस स्कूल से उन्हें निकाल दिया गया था, तो उन्होंने उस दिन कसम खाई थी कि मैं एक दिन ऐसा कानून बनाऊंगा कि सारे लोगों को एक स्कूल में आने की अनुमति होगी। समझ रहे? तो शिक्षा, लेकिन कैसे जीते? उनके पास कोई रुपया नहीं था, कोई दौलत नहीं थी, या बहुत अच्छी फैमिली, राजा महाराजा फैमिली से नहीं थे। केवल क्या था उनके पास? दिमाग सा, दिमाग था। समझ रहे हो? यही ऐसे ही होता है, कोशिश करते, कोशिश करते रहो हमेशा, बस कभी भी हार नहीं होती। हार आपकी कभी भी नहीं होती, आप कुछ सीखते ज़रूर हो, हर बार आप सीखते हो। और परेशान बिल्कुल भी मत होया करो कि पेपर नहीं निकला हमारा पिछली बार, इस बार क्या होगा, साल बहुत जल्दी चला गया, तो कोई टेंशन नहीं। देखो, मैंने एक चीज़ आपको पहले भी बताई थी, आज मैं फिर से एक बार बता रहा हूँ। देखो, जॉब जो आप जॉब के सोचते हो कि जॉब मुझे इतनी जल्दी मिल जाए, उसकी जल्दी जॉब लग गई, तो ये देखो हर किसी का टाइम होता है। ऊपर वाला जो है वो आपके लिए देखता है कि सही टाइम आपका कौन सा है। समझ रहे हो? आपका काम होता है मेहनत करना, जॉब देना क्या होता है ऊपर वाले के हाथ में। तो इसी वजह से अपनी मेहनत करो, फल की चिंता मत करो, इसी वजह से बोला जाता है अपनी मेहनत करते रहो जितनी कर सकते हो, जितनी कर लोगे उतना बढ़िया है आपके लिए। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन क्या बोलता है। लिग्नाइट किसका एक प्रकार है? लोहा, कोयला, अबरख या फिर मिट्टी। और जैसा कि आपको पता ही है, एक बाईस तारीख को आपकी मैथ की भी क्लास होगी और हिंदी की भी क्लास होगी, और विक्रम सर पढ़ाएंगे, ठीक है।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, कोयला। बहुत इजी क्वेश्चन है। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। प्रवासी भारतीय मजदूर दिवस मनाया जाता है 15 मार्च, 24 अक्टूबर, 14 फरवरी या फिर 9 जनवरी। प्रवासी भारतीय दिवस, प्रवासी भारतीय दिवस के बारे में जानते ही होंगे। इसे क्या बोलते हैं? माइग्रेंट, माइग्रेंट बोलते हैं ना, माइग्रेंट लेबर जो होती है आपकी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, 9 जनवरी। अच्छा, 9 जनवरी को ही क्यों? क्योंकि गांधी जी जो थे वो 9 जनवरी और उन, 1915 को भारत दक्षिण अफ्रीका से वापस आए थे, इसी वजह से 9 जनवरी को ही प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये अमेरिका में मनाया जाता है आपका 12 अक्टूबर को, याद रखना, अमेरिका में मनाया जाता है 12 अक्टूबर को। चलो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं। आज मैंने दिवस वाले आपके बहुत सारे क्वेश्चन लिए हैं, ठीक है गाइस। आपको पता है कि वन बाई वन हम किसी ना किसी एक टॉपिक पर फोकस कर लेते हैं, जिससे क्या हो जाता है, एक टॉपिक आपका क्लियर हो जाता है। आज आपके बहुत सारे योग मतलब दिवस के बारे में है। थर्ड क्या बोलता है, योग दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 21 जून, 5 जून, 11 दिसंबर या फिर 25 दिसंबर। तो बहुत इजी क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, 21 जून। और इसकी शुरुआत कब हुई? 21 जून 2015 को तत्काल प्रधानमंत्री, वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस भी आपका कब मनाया जाता है? 21 जून को ही मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोलता है, महात्मा गांधी अपने जीवन काल में एक बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कहाँ पर बने थे? पहली बार और अंतिम बार यहीं पर बने थे गांधी जी। कोलकाता, इलाहाबाद, बेलगांव या फिर मद्रास। तो कब बने थे? 1924 में बने थे बेलगांव अधिवेशन में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, बेलगांव अधिवेशन में। क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाई जाती है 30 जनवरी, 12 अगस्त, 28 फरवरी या फिर 14 नवंबर। बहुत इजी क्वेश्चन, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, 28 फरवरी को। देखो एक चीज़ ये देखो बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि बहुत ज़्यादा इजी के चक्कर में क्वेश्चन गड़बड़ भी हो जाता है, तो ये भी ध्यान रखा करो। देखो कोई भी क्वेश्चन हो तो उसके पीछे के, अब जैसे कि आपको राष्ट्रीय विज्ञान दिवस किसकी याद में मनाया जाता है, तो सी वी रमन की याद में, आपको ये इस बारे में और पता होना चाहिए। जब एक क्वेश्चन बार बार आ रहा है तो उसके बारे में और नॉलेज लो। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोलता है, टेहरी बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या फिर उत्तराखंड। टेहरी बांध, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, उत्तराखंड में। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। भारतीयों के लिए महान सिल्क मार्ग को किसने आरंभ कराया? शेरशाह सूरी, चंद्रगुप्त मौर्य, कनिष्क या फिर महमूद गजनवी। महान सिल्क मार्ग, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, कनिष्क ने। अच्छा, ये सिल्क मार्ग क्या है? देखो सिल्क मार्ग क्या होता था, ये आपका चीन से लेके एशिया अफ्रीका में एक मार्ग था जिसमें आपका रेशम से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें होती थी, कपड़े वगैरह या धागे वगैरह, तो वो उसका कार्य होता था। ठीक है, आगे समझ में? तो इसी को बोलते हैं सिल्क मार्ग। ठीक है गाइस, चलो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं क्वेश्चन नंबर। इसी को सिल्क मार्ग बोलते हैं। सिल्क मार्ग किसने आरंभ कराया था? तो आपका कनिष्क ने। और कनिष्क के बारे में आप जानते ही हो। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। किस दो मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी थी? बाबर एवं हुमायूं, अकबर एवं औरंगजेब, जहांगीर एवं बाबर, शाहजहां एवं हुमायूं। किस दो मुगल बादशाह ने अपनी आत्मकथा स्वयं लिखी थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, जहांगीर एवं बाबर। इन्होंने अपनी जो ऑटोबायोग्राफी थी वो खुद ही लिखी थी, मतलब खुद ही लिखा था। बाकी सब लोगों की अलग-अलग, अलग-अलग लोगों ने लिखी है। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोलता है? वायुसेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो वायुसेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, आठ अक्टूबर को, एयरफोर्स डे। अच्छा, इसके साथ जान लेते हैं चार दिसंबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो आपका नौसेना दिवस, नेवी डे मनाया जाता है। और थल सेना दिवस कब मनाया जाता है? तो पंद्रह जनवरी को आर्मी डे या फिर थल सेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? पंद्रह जनवरी को। चार दिसंबर को नेवी डे या फिर नौसेना दिवस मनाया जाता है चार दिसंबर को। आठ अक्टूबर को एयरफोर्स डे या वायुसेना दिवस। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में बता रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। किस विटामिन की कमी से दांत हिलने लगते हैं? Vitamin C, vitamin A, vitamin D या फिर विटामिन के।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, विटामिन सी की कमी से। विटामिन सी की कमी से आपके बहुत सारे रोग दूर होते हैं, जैसे कि आपका दा-, दांत और जो आपकी स्किन होती है, स्किन जो एक चीज़ चलो मैं बता देता हूँ इससे रिलेटेड, जो आपकी ये एक्टर जितने भी बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज़ लोग होते हैं, ये विटामिन सी, विटामिन एक वो आता है, गोलियाँ टाइप की आती है, बहुत महंगी होती हैं वो, तो वो ये लोग लेते हैं। तो इससे स्किन बहुत साफ़ होती है आपकी, विटामिन सी से स्किन बहुत साफ़ होती है, बाल काफ़ी अच्छे होते हैं, नाखून बहुत साफ़ हो, मतलब बहुत सारी चीज़ें इससे स्किन से रिलेटेड फ़ायदेमंद होती हैं। और आपका जो जितनी भी मुंह से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, ज़्यादातर मुंह दांत में आपका, आपने देखा होगा कभी-कभी छोटे-छोटे दांत मतलब वो निकल आता है, मतलब बोलते नहीं कि घाव सा बन जाता है कभी-कभी, और छोटे-छोटे दाने निकल आते हैं, वो भी विटामिन सी की कमी से निकलते हैं, ठीक है। इसी वजह से कहते हैं कि सारे सब्जी और सारे फल खाने चाहिए, और ख़ासकर सब्जी सारी खानी चाहिए, ताकि आपको सारे विटामिन और सारे मिनरल्स और सारे प्रोटीन मिल सकें। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या बोलता है? सजग रहो किसका आदर्श वाक्य है? स्काउट का, सेना का, रेलवे का या फिर वायुसेना का? सजग रहो, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, स्काउट का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, संघीय मंत्रिपरिषद किसके प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है? राज्यसभा, लोकसभा, संसद या फिर राष्ट्रपति? संघीय मंत्रिपरिषद, बहुत इजी क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, सुशासन दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? बीस अगस्त, पंद्रह जनवरी, पच्चीस दिसंबर या फिर ग्यारह दिसंबर? इसे इंग्लिश में क्या बोलते हैं? गुड गवर्नेंस डे। याद रखना, good governance day, governance day ये किसकी जयंती के मनाया जाता है? तो ये अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती पर सुशासन दिवस मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, पच्चीस दिसंबर को। ठीक है, चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गोवा की राजभाषा क्या है? मराठी, कोंकणी, मलयालम या फिर कन्नड़? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बहुत इजी क्वेश्चन, तो ऑप्शन बी, कोंकणी भाषा यहाँ पर बोली जाती है। अच्छा, उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ इकसठ को गोवा किससे किससे आज़ाद हुआ? तो ये आपका तो ये आपका पुर्तगाल से आज़ाद हुआ। भारत का मतलब सबसे बाद में जो आज़ाद होने वाला राज्य कौन सा है? तो आपका गोवा है। और ठीक है, और 30 मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा स्थापना दिवस मनाता है, 30 मई उन्नीस सौ सतासी को। देखो है तो सबका स्थापना दिवस हर किसी राज्य का है, लेकिन क्या है किसी का पर्टिकुलर पूछा ज़्यादा जाता है। जैसे कि अब 30 का स्थापना दिवस है तो 30 का मतलब है तो, लेकिन मेन मेन जो होते हैं जहाँ पे आ जाता है जिसका ज़्यादा पूछा जाता है उसके बारे में क्वेश्चन ज़्यादा पुटअप किए जाते हैं। ठीक है, 30 मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा अपना स्थापना दिवस मनाता है। अच्छा, गोवा किस नदी के किनारे बसा हुआ? तो गोवा पणजी नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ के सीएम कौन है? तो सीएम कौन है? प्रमोद सावंत है। और गवर्नर कौन है? तो आपके सत्यपाल मलिक हैं। लोकसभा, यहाँ पर अगर बात करें लोकसभा की कितनी सीटें हैं तो दो सीटें हैं। राज्यसभा की बात करें तो राज्यसभा की है आपकी एक सीट। ठीक है, याद रखना। अगर यहाँ की पॉपुलेशन की बात की जाए तो आपके हिसाब से पहले 2011 की जनगणना के अनुसार लगभग 12 लाख थी, अब हो गई होगी 15-16 लाख। ठीक है, ज़्यादा पॉपुलेशन यहाँ पर नहीं है। बहुत शानदार जगह है घूमने के मतलब कि, बीच ही बीच है यहाँ पर। यहाँ पर जो नज़ारा होता है वो शाम में होता है, मतलब शाम में जो यहाँ पर है लाइटें लगी हुई है, फिर पानी एकदम नीला नीला दिखाई देता है, चमकता है पानी। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, किसान दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? 23 दिसंबर, 20 दिसंबर, 15 मार्च या फिर 24 सितंबर। किसान दिवस, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, 23 दिसंबर को किसान दिवस मनाया जाता है। अच्छा, किसान दिवस कब से मनाया जाता है भारत में? तो ये आपका भारत के पांचवें प्रधानमंत्री, भारत के पांचवें प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह के द्वारा इसकी शुरुआत की गई। ठीक है, चौधरी चरण सिंह की उस पर मनाया जाता है। एक बार ये चेक कर लेना है, उनकी जयंती पे मनाया जाता है, जहाँ तक उनकी जयंती पर मनाया जाता है। ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल चौधरी चरण सिंह के द्वारा उसमें ही ये शुरुआत की गई थी। और इसके वैसे तो अलग-अलग जगह अलग-अलग दिवस पर मनाया जाता है। अब इसमें होता है क्या है, मतलब किसान दिवस मनाया जाता है किसानों की स्थिति के बारे में, किसान मतलब कैसे काम करना चाहिए, किसानों को उनके खेती के बारे में उन्हें बताना चाहिए कि कीड़ा नहीं लगे, बहुत सारी चीज़ें इसमें बताई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं, बोंदा पहाड़ भारत के किस राज्य में है? महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा या फिर झारखंड। बोंदा पहाड़, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, Orissa. Question number seventeen देखते हैं। दिसंबर 2004 के सुनामी से कौन सा देश सबसे ज़्यादा प्रभावित हुआ? श्रीलंका, भारत, थाईलैंड या फिर इंडोनेशिया? दिसंबर 2004 के सुनामी से। देखो कहाँ का क्वेश्चन पूछा गया, लेकिन ये भयंकर सुनामी था, इस वजह से इसका क्वेश्चन आ जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, Indonesia. Indonesia capital कहाँ है? जकार्ता। क्वेश्चन नंबर 18, जीन को सबसे पहले किस वैज्ञानिक ने आइसोलेट किया था? Hargobind Khorana, doctor M S Nathan, Charles Darwin या फिर लैमार्क। आइसोलेट का मतलब सबसे पहले पता लगाना या फिर खोजा, इस टाइप से समझ लो। सबसे पहले आइसोलेट पता किसने लगाया? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, हरगोविंद खुराना ने। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत किससे प्रभावित था? Newton law, Charles law, Lenz law या फिर बॉयल लॉ? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, लेंज लॉ पर प्रभावित था। अच्छा, ऊर्जा संरक्षण का जो किसने दिया, मतलब इसका जनक किसे बोला जाता है? तो 1841 में चार्ल्स मेयर करके नाम है, ठीक है, याद रखना, चार्ल्स मेयर करके उन्होंने ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत दिया था 1841 में। ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत में होता क्या है? यही कि ऊर्जा को ना तो बनाया जा सकता है ना ही इसे नष्ट किया जा सकता है, बस इसे किया क्या किया जा सकता है कि एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र किया जा सकता है, बस यही इसका नियम था। और ये किससे प्रभावित था? तो आपका लेंज लॉ से। क्वेश्चन नंबर 20 क्या बोलता है? बाल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? 14 नवंबर, 27 दिसंबर, 3 मई या फिर 8 मार्च। तो बा, बाल दिवस तो बहुत इजी क्वेश्चन, तो क्या इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, 14 नवंबर को। अच्छा, 14 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है, कौन सा? विश्व मधुमेह दिवस। विश्व मधुमेह दिवस, वर्ल्ड डायबिटीज डे 14 नवंबर को मनाया जाता है और आपका बाल दिवस तो मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। भूमध्य सागर किन दो देशों के बीच में स्थित है? जॉर्डन एवं इजराइल, ईरान एवं रूस, इटली एवं तुर्की, यूनान एवं जॉर्डन।
शायद आपको एक चीज़ नहीं पता हो, मैं एक चीज़ आपको बता देता हूँ। इजराइल जो है आपका, इजराइल जो है वो किसी भी देश से नहीं डरता है। पता है, ये मुझे डेट एग्जैक्ट याद नहीं रही, इजराइल से जब युद्ध हुआ था तो आसपास के जितने देश थे तो इसने एक दिन के अंदर, एक वो एक दिन यानी तीन दिन के अंदर छः देशों को हरा दिया था अकेले दम पे। समझ रहे, इतना ताकतवर देश है ये। जो है आपके कुछ देश ऐसे हैं जो मतलब किसी भी देश से नहीं डरते। क्यों? क्योंकि इनके पास जैसे बहुत सारी जैसे जैसे कि आपको सुना होगा इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी वो होता है आपका संस्था होती है, तो उसमें सभी के साइन होते हैं कि कोई भी किसी पे परमाणु हमला नहीं कर सकता है। इजराइल क्या है, उसमें साइन नहीं करता है, ठीक है। तो इजराइल जो है इन चीज़ों से दूर रहता है, इसी वजह से इसके पास पता नहीं है कितने न्यूक्लियर बम हैं या कितनी चीज़ें इसके पास अवेलेबल हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, जॉर्डन एवं इजराइल के बीच। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं। टाइफाइड किस अंग को प्रभावित करता है? मस्तिष्क, हाथ, गला या फिर आंख? तो टाइफाइड किस अंग को प्रभावित करता है? तो ऑप्शन बी, आंत को प्रभावित करता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं। सल्फर के अणु के सही सूत्र क्या है? जो सल्फर का सूत्र होता है उसका सही सूत्र क्या है? S S S eight S four, ये इस तरीके से है, सापेक्ष में लिखा, नीचे लिखा हुआ है एस फोर या फिर एस फाइव। देखो हर बार पढ़ा होगा लेकिन बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन क्या है कि ऑप्शन देखिए आपको क्या कर दिया, कंफ्यूज कर दिया। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी एस एट, याद रखना। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। आज गाइज आपके क्वेश्चन कुछ इजी हैं, कुछ आपके टफ हैं, सभी टाइप के क्वेश्चन हैं। देखो ये आपको पता ही है, पूरा प्रैक्टिस सेट होता है अपना। पर्ण किस काल की प्रमुख मुद्रा है? शुंग काल की, मौर्य काल की, नंद काल की या फिर बुद्ध काल की? पर्ण, तो पर्ण किस काल की प्रमुख मुद्रा है? तो ऑप्शन बी मौर्य काल की। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखते हैं। राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाई जाती है बारह नवंबर, आठ अक्टूबर, सात दिसंबर या फिर आठ मार्च।
तो राष्ट्रीय पक्षी दिवस, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए 12 नवंबर को। 8 अक्टूबर को क्या है? वायुसेना दिवस। 8 मार्च को क्या है? World women's day. 7 दिसंबर को जहाँ तक है झंडा दिवस मनाया जाता है, मुझे कंफर्म नहीं है फिलहाल, आप लोगों को देख लेना एक बार, ठीक है। जो चीज़ मुझे कंफर्म नहीं होती मैं उस चीज़ को बता देता हूँ। देखो देखो ऐसा है, मैं भी आपकी तरह ही, क्या नाम है, कोई ऐसा तो है नहीं कि मैं मशीन याद करता हूँ, तो कभी-कभी कन्फ्यूज़न मुझे भी होता है, इतना पढ़ने के बाद भी या मतलब बताने के बाद भी कन्फ्यूज़न होता है, तो वही चीज़ होती है। क्वेश्चन नंबर 26 क्या बोलते हैं, कोशिका के अंदर सूचना का प्रवाह किसके द्वारा होता है? डीएनए, आरएनए, दोनों या इनमें से कोई नहीं। जो आपकी सेल होती है इस तरीके से, उसमें गोल्जी बॉडी भी होती है, उसमें माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है। देखो सेल होती क्या है, जैसे कि सबसे छोटा जीव, मतलब ये छोटा जीव है, आपकी बॉडी जो होती है कई हजार करोड़ों अरबों सेलों से मिलकर बनी हुई है, ठीक है। सेल जो होती है बहुत एक छोटा सा, बहुत माइक्रोस्कोप से देखा जा सकता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option B RNA, ribonucleic acid. कोशिका के अंदर जो सूचना का प्रभाव होता है वो आरएनए के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर 27 देखते हैं, 5 प्रकार के रिट जारी करने का अधिकार किसके पास है? तो किसके पास है 5 प्रकार का रिट जारी करने का अधिकार? तो ऑप्शन ए सर्वोच्च न्यायालय के पास। क्वेश्चन नंबर 28 देखते हैं, चंद्रमा को पृथ्वी का एक चक्कर लगाने में कितना समय लगता है? 27 दिन 8 घंटे, 25 दिन 5 घंटा, 24 दिन 6 घंटा या फिर 23 दिन 3 घंटा। देखो जैसे कि आए आपने देखा होगा जो डेली वर्क वाले करने होते हैं, जैसे कि आपको पता ही है अपने यहाँ मजदूरों की स्थिति, उसके बाद में उन लोगों का क्या था, वो डेली काम करने वाले होते हैं। तो जब वो डेली काम करते हैं तो जिस दिन काम करेंगे उन्हें उस दिन का रुपया मिलता है। ठीक उसी तरीके से आप सोचा करो, जिस दिन आप पढ़ाई करोगे उस दिन की नॉलेज आपको मिलेगी, ठीक है। आप उस दिन छोड़ दोगे, उस दिन की नॉलेज आपकी, उस दिन के क्वेश्चन, उस दिन की प्रैक्टिस आपकी गई। फिर दूसरे दिन इसी तरीके से जैसे आप कोई भी काम, ये इस चीज़ को अपने रूटीन में बना लो। आप मतलब सोचो ये हमारा फ़र्ज़ बन गया है कि पढ़ाई करना, मतलब अगर हम नहीं पढ़ेंगे ना तो फिर ये हमें नुकसान देगा। फिर बनना दूसरा बंदा जो आप सोचते हो कि ऐसा नहीं, हम आज नहीं पढ़ा, तुमने आज पढ़ाई छोड़ी आप लोगों ने, तो समझ लो दूसरा बंदा आपसे ज़्यादा पढ़ रहा है, वो पढ़ेगा तो उसकी नॉलेज गेन होगी। अब आप देख ही रहे होगे, आप कोई सा भी कहीं भी टेस्ट देना या कहीं भी आप एग्ज़ाम दो, प्रैक्टिस सेट लगाओ, मतलब पूरा पूरा पेपर का, तब देखना कि आप कितने क्वेश्चन कर पाते हो। GA/GK का तो मुझे नहीं लगता कोई क्वेश्चन छूटने वाला है आपका। अभी तो आपकी तैयारी मैं बता रहा हूँ अभी कम है, अभी तो और करना है आपको।
मैं आपको दस हज़ार क्वेश्चन कराऊंगा GA/GK के इसी टाइप से। ज़िंदगी में अगर कोई एग्ज़ाम आपसे बाहर गया GA/GK का तो ये वीडियो मतलब समझ लो डिलीट हो जाएंगे, इतनी बड़ी बात, क्योंकि मैंने इसी टाइप से आपका एग्ज़ाम मतलब लिया है। और देखो बहुत जल्दी आपकी मैथ की भी क्लास होगी, रीजनिंग की भी, हिंदी की भी है, ठीक है। बात चल रही है सर की, रीजनिंग की भी क्लास बहुत जल्दी शुरू हो जाएगी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सत्ताईस दिन आठ घंटा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, यार ये क्वेश्चन बार बार आता है, पता नहीं क्यों। वैलेंटाइन दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? चौदह सितंबर, चौदह फरवरी, ग्यारह सितंबर या फिर पच्चीस नवंबर। चलो इसके बारे में भी जान लेते हैं, मैं बता दूंगा आपको क्यों वैलेंटाइन दिवस मनाया जाता है। तो इसका राइट आंसर बहुत इजी क्वेश्चन, तो ऑप्शन बी चौदह फरवरी को। देखो कोई भी मैं अभी बात बताऊं आपको, दिल पे मत लेना, ठीक है, दिल पे मत लेना, मैं इसके बारे में बता देता हूँ इतिहास क्या है आखिर। देखो एक रोम का एक राजा होता था, ठीक है, रोम का एक राजा होता है क्लाउडियस करके। मैं इसके बारे में बता रहा हूँ, एक थोड़ा सा हिस्ट्री बता देता हूँ आखिर वैलेंटाइन दिवस मनाया क्यों जाता है, वैलेंटाइन डे। एक रोम का राजा होता है क्लाउडियस करके, वो क्या करता है वहाँ के जितने भी वो मतलब चाहता है कि मैं दुनिया पर, हर राजा यही चाहता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा अपना साम्राज्य फैलाऊं और राज्य करूं। हर एक राजा की ये ख्वाहिश होती है, हर किसी की ख्वाहिश होती है, तो वही उसकी थी। तो उसने वहाँ पर क्या किया, जितने भी उसके सैनिक थे या जितने भी पुरुष थे जो उसके अधिकारी थे, उनके लिए क्या कर दिया कि कोई भी जो है वो महिला से विवाह नहीं करेगा, ठीक है, ध्यान से सुनना, महिला से विवाह नहीं करेगा। उससे उसने, उसने उसका कारण बताया कि आदमियों की क्या हो जाती है, शक्ति कम हो जाती है और आदमी का ध्यान भटक जाता है, ठीक है। उसने इसके कारण बता के और जो है किसी से भी विवाह महिला से दूर रहने के लिए कहा गया। अब इसका फिर रोम के अंदर इसके अंदर बहुत ज़्यादा विवाद होने लगा। जब बहुत ज़्यादा विवाद होने लगा तो फिर एक संत थे, मैं नाम बता रहा हूँ, देखो ये कोई मतलब एग्जाम में नहीं है लेकिन जस्ट आपको पता होना चाहिए। तो एक संत थे संत वैलेंटाइन। तो संत वैलेंटाइन ने क्या किया, इसका विरोध किया। सब जब उन्होंने विरोध किया, उन्होंने ज़बरदस्ती वहाँ के सैनिकों की और अधिकारियों की शादी करा दी। उससे क्या होता है, फिर ये क्लाउडियस जो होता है इन्हें सूली पर चढ़वा देता है, सूली पर चढ़वा देता है। तो वही दिन मानते हैं कि सूली पर चढ़ाया गया चौदह फरवरी को, ठीक है। तो इसी वजह से चौदह फरवरी को वैलेंटाइन दिवस, वैलेंटाइन डे मनाया जाता है। इसमें आपको पता ही है क्या किया जाता है, ये मतलब कोई दिल पर मत लेना, मैं बता रहा हूँ। इजहार इश्क किया जाता है, कोई कामयाब होता है और कोई इसमें नाकामयाब, ठीक है। 99% चांस होते हैं कि इसमें नाकामयाब होते हैं।
क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं। पृथ्वी विश्व विश्व पृथ्वी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? बाईस अप्रैल, पाँच अप्रैल या फिर अठारह अप्रैल या बाईस अप्रैल? एक ही एक ही आंसर दे दिया। चलो तीन में से बता दो। देखो अब ये मत कहना सर ने ऐसा बोल दिया कि नाकामयाब होते हैं, मतलब समझदार हो, समझदार बच्चों हो तुम, समझदार हो तुम लोग, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, बाईस अप्रैल को, ठीक है। और बाईस मार्च को आपका मनाया जाए, क्या मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस मनाया जाता है आपका, वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है बाईस मार्च को, याद रखना। और पृथ्वी विश्व पृथ्वी दिवस बाईस अप्रैल को। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखते हैं। शनि के रिंग्स की खोज किसने किया था? न्यूटन, गैलीलियो, एस चंद्रशेखर या फिर सी बी रमण। देखो एक जगह मैंने पढ़ा था, लोगों ने पूरी जिंदगी निकाल दी लोगों में नुक्स निकालते निकालते, अगर इतना खुद को तराशा होता तो शायद आज हीरा होते हैं। मतलब ये होता है लोग जो हैं दूसरों में हमेशा कमी निकालते निकालते पूरी ज़िंदगी गुजर गई उनकी, लेकिन अगर यही कमी मतलब इतना अगर खुद को तराशा होता है कि दूसरों में कमी ढूंढे, अगर इतना खुद को तराश लिया होता तो आज हीरा होते। मैंने ये बात सही है एकदम। तो इसी वजह से अपने अंदर खोजो, अपनी शक्तियों को पहचानो, अपने अंदर स्ट्रॉन्गनेस को पहचानो, अपनी वीकनेस को पहचानो कि आपकी वीकनेस क्या है, आपकी ताकत क्या है, और जो भी है मतलब अपने आप को समझो। देखो मैं क्या, मैं आपको सबसे पहले बताऊं, अपने आप को समझो कि मुझे क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है, ठीक है। अगर आपका मन जैसे कि पढ़ा पढ़ाई से ऊब जाता है तो आपको क्या अच्छा लगता है? सॉन्ग सुनना अच्छा लगता है या दस पाँच मिनट मूवीज़ देखना अच्छा लगता है, वो काम आप किया करो, अपना मनपसंद काम किया करो जो आपको अच्छा लगता है। वैसे तो अपनी अपनी पसंद होती है। अच्छा मैं मैं अपने पर्सनल बताऊँ, जब मैं थोड़ा सा ऊबता हूँ तो मैं क्या करता हूँ, अच्छी बुक्स पढ़ता हूँ या फिर मोटिवेशन ऐसी चीज़ें देखता हूँ जो थोड़ा सा इंस्पायर करती हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, गैलीलियो ने टेलीस्कोप के द्वारा गैलीलियो ने शनि के रिंग्स की खोज किया था। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखते हैं। नियाग्रा जलप्रपात किसकी सीमा पर स्थित है? ईरान एवं इराक, चीन एवं बर्मा, अमेरिका एवं रूस, अमेरिका एवं कनाडा।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, अमेरिका एवं कनाडा। नियाग्रा जो वाटरफॉल है, नियाग्रा जो वाटरफॉल है आपका, वो आपका अमेरिका और कनाडा के बीच स्थित है। अच्छा, यूएसए और कनाडा के बीच एक रेखा भी स्थित है, कौन सी? उना nine forty nine degree parallel, उनचास डिग्री समांतर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। विश्व मधुदेह मधुमेह दिवस मनाई जाती है चौदह नवंबर को, पंद्रह मार्च को, दस जनवरी को या फिर चौदह नवंबर को। विश्व मधुमेह दिवस, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, चौदह नवंबर को। अभी पढ़ा भी था, बाल दिवस जो मनाया जाता है वो आपका कब मनाया जाता है? चौदह नवंबर को, और वही आपका मधुमेह दिवस भी चौदह नवंबर को, वर्ल्ड मधुमेह दिवस है वो। मुगलों के विरुद्ध लड़ने वाले प्रथम सिख गुरु कौन थे? गुरु नानक, गुरु अंगद, गुरु हरगोबिंद या फिर गुरु तेग बहादुर। मुगलों के विरुद्ध लड़ने वाले, सबसे पहले लड़ने वाले प्रथम सिख गुरु कौन थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, Guru Hargobind. Question number thirty five देखते हैं। भारत का देशांतरीय विस्तार कितना है? ऑप्शन पढ़ो फिर आंसर दो, इसके लिए रुक जाते हैं बीस सेकेंड। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, अड़सठ डिग्री सात मिनट सत्तानवे डिग्री ट्वेंटी फाइव मिनट देशांतरीय विस्तार है, ठीक है। और अगर पूछ लिया जाए अक्षांशीय विस्तार कितना है, अक्षांशीय विस्तार तो याद रखना चौरासी तीन सौ छिहत्तर, ठीक है। कैसे याद रखोगे? आठ डिग्री चार मिनट सैंतीस डिग्री छः मिनट, ठीक है। अक्षांशीय विस्तार आठ डिग्री चार मिनट से लेकर सैंतीस डिग्री छः मिनट तक है, और आपका देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से, से लेकर सत्तानवे डिग्री पच्चीस मिनट तक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखते हैं। मजदूर दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? चार मार्च, एक मई, दो जून या फिर पाँच मार्च। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, एक मई को। अच्छा, भारत सरकार द्वारा एक वो भी ऐप भी लॉन्च किया गया था एक मई को, आपका किसान सभा ऐप, ठीक है, किसान सभा ऐप लॉन्च किया गया था, जिसमें किसानों को उसकी उनकी फसल के बारे में सही दाम के बारे में बताया जाएगा। याद रखना, ये आपका करंट से भी क्वेश्चन आ सकता है।
चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37, अंजू बॉबी जॉर्ज का संबंध किस खेल से है? किस खेल से है? ठीक है, इस तरीके से लिखा हुआ है। तीरंदाजी, निशानेबाजी, लंबी कूद या फिर टेनिस। देखो अब ये क्वेश्चन आया, हालांकि ये पुरानी एथलेटिक्स एथलेटिक्स है, इतना तो पता है, लेकिन इसके पीछे की वजह क्यों क्वेश्चन आया, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, लंबी कूद में। तो इन्होंने 2003 में पेरिस एथलेटिक्स में लंबी कूद में कांस्य पदक जीता था। क्या, कौन सा पदक जीता था? कांस्य पदक जीता था, जो ऐसा करने वाली पहली भारतीय महिला थी। देखो इस वजह से ये क्वेश्चन बना था। अब 2003 से लेकर अब तक कितने एथलीट हो, हो चुके होंगे? बहुत सारे एथलीट हो चुके होंगे, लेकिन इनका ही क्वेश्चन क्यों पूछा गया? क्योंकि मेन क्वेश्चन इस वजह से पूछा जाता है जो क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है कुछ अलग है क्वेश्चन। अब ये अलग क्यों था? क्योंकि ये ऐसा करने वाली पहली महिला थी, इस वजह से ये क्वेश्चन अलग था। लंबी कूद में पहली महिला थी और इन्हें कांस्य पदक मिला था। ठीक है, इस चीज़ को आप एग्जाम पैटर्न को समझा करो थोड़ा सा। देखो मैं चाहता हूँ कि आप एकदम ओपन माइंड रहो, एकदम ओपन माइंड। जब आप ओपन माइंड होता है ना, तो किसी भी चीज़ को आप कैप्चर बहुत तेज़ी से करते हो। क्वेश्चन नंबर 38 क्या बोलता है? राजा राम मोहन राय को पहली बार युगदूत किसने कहा था? सुभाष चंद्र बोस, पंडित नेहरू, महात्मा गांधी या फिर हिटलर? युगदूत, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, सुभाष चंद्र बोस ने पहली बार राजा राम मोहन राय को युगदूत कहा था। क्वेश्चन नंबर 39 देखते हैं, हड्डियों एवं दांतों को मजबूत रखने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? आयोडीन, हीमोग्लोबिन, तांबा या फिर कैल्शियम? तो आराम से बता सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D, calcium. कैल्शियम तथा फास्फोरस से हड्डियां तथा दांत मजबूत रहते हैं। अच्छा, एक चीज़ आप ध्यान रखा करो, आप जो मैंने देखा है अभी गर्मी चल रही है तो आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीते होगे बहुत सारे लोग। कोल्ड ड्रिंक मत पिया करो, क्योंकि कोल्ड ड्रिंक में जो होता है वो आपका फास्फोरस मिला हुआ होता है, और फास्फोरस क्या करता है? आपका हड्डियों को गलाने का कार्य करता है। ठीक है, याद रखना। कैल्शियम और फास्फोरस की वजह से मजबूत होती है वो चीज़ अलग है, लेकिन इसमें जो मिला हुआ पदार्थ होता है वो आपका फास्फोरस मिला हुआ होता है, उससे क्या होती है? हड्डियाँ आपकी गलती हैं। हड्डियाँ गलने से मतलब ये है कि धीरे धीरे कमज़ोर होती हैं। तो आप कोल्ड ड्रिंक मत पिया करो, इसकी जगह आप शिकंजी पी सकते हो, शरबत बना सकते हो, और रूह अफ़ज़ा का शरबत आता है वो पी सकते हो। ये सब चीज़ें फ़ायदेमंद हैं। क्वेश्चन नंबर 40 क्या बोलता है? राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है 20 अगस्त, 31 अक्टूबर, 30 जनवरी या फिर 22 मार्च।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, इकतीस अक्टूबर को। और किसकी जयंती पर? सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है इकतीस अक्टूबर को। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखते हैं। दो समान समानांतर दर्पणों के बीच रखे वस्तु का प्रतिबिंब, वस्तु का कितना प्रतिबिंब देखे जा सकते हैं? एक, दो, चार या फिर अनंत। मतलब कि दो समांतर दर्पण जो है इस तरीके से रखे हैं, अब उनके बीच प्रतिबिंब जो है वो कितने देखे जा सकते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, अनंत। देखो कोई रेखा ऐसे निकलेगी, कोई ऐसे निकलेगी, कोई ऐसे निकलेगी, तो अनंत प्रतिबिंब बनेंगे, मतलब कि अनंत, इनफाइनाइट। क्वेश्चन नंबर 42 देखते हैं। चीन के ग्रेट वॉल का निर्माण किसने कराया था? She Huangti ने, शी क्वांगटी ने, मुसोलिनी ने या फिर कार्ल मार्क्स ने? चीन के ग्रेट वॉल, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, she Huangti ने चीन के ग्रेट वॉल का निर्माण कराया था। ये हालांकि बहुत पहले हुआ था आपका, ईसा पूर्व दो सौ ढाई सौ ईसा पूर्व इसका शुरुआत हुई थी, ठीक है। ले ये हुआ क्यों था? क्योंकि जो बाहर के लोग थे वो आक्रमण करते थे, इसी वजह से चीन के ग्रेट वॉल का निर्माण कराया गया था। हालांकि अब तो बहुत कम अवशेष बचे हुए हैं, क्योंकि अब तो जाहिर सी बात है टूट गई है, सब खराब हो चुकी है। गाइस क्वेश्चन खत्म हो गया। वीडियो कैसी लगी लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और घर लगातार घर पे रहें, जब आपको ज़रूरत हुई हो तभी घर से बाहर निकलें। बाकी अपनी पढ़ाई पे बिल्कुल फोकस करो। देखो आपका पता ही है जेल वार्डन और सी एच एस एल के फॉर्म मतलब डेट आ चुकी है, तो आपका पेपर होने वाला है जल्द से जल्द, ठीक है। लगातार प्रैक्टिस करो, पचास क्वेश्चन मैथ, पचास क्वेश्चन रीजनिंग, पचास क्वेश्चन अगर जो लोग इंग्लिश की करते हो मतलब सी एच एस एल के लिए तो पचास क्वेश्चन इंग्लिश, सब पचास पचास क्वेश्चन का टारगेट लो। कोई एग्ज़ाम आपका बचने वाला नहीं है, बस तीन महीने दे देना और ना एग्ज़ाम निकले तो कहना, ठीक है, उससे आप सीखोगे। Okay, bye bye everyone.